आज मैं बनाने वाली हूँ broccoli salad. ये रेसिपी हम सभी के लिए है, लेकिन जो डाइटिंग करते हैं उनके लिए ये रेसिपी सबसे बेस्ट है। तो broccoli salad कैसे बनाते हैं, बनाना शुरू करते हैं। अगर मेरे चैनल पर नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो सबसे पहले हम सारे सामान को इकट्ठित कर लेंगे, उसके बाद से बनाना स्टार्ट करेंगे। तो हमने यहाँ एक प्याज को बारीक में काट लिया है। broccoli को छोटे छोटे पीस में मैंने काट लिया है। ये broccoli का डंठल है, इसे नहीं फेंकेंगे, इसे भी छोटे छोटे पीस में काट लेंगे। एक इंच अदरक है, इसे भी मैंने काट लिया है। लहसुन है एक गांठ, इसे भी मैंने काट लिया है बारीक। एक हरा मिर्च है, पनीर है, धनिया पत्ती है। अब इसे हम साइड में कर देंगे और सबसे पहले हम पनीर को हल्का सा फ्राई करेंगे पहले। तो हम गैस पे रखेंगे कढ़ाई, गैस को मीडियम रखेंगे। एक चम्मच घी डालेंगे। घी को चारों तरफ अच्छे से फैला देंगे ताकि पनीर हम तलें तो ये कढ़ाई में न चिपके। इसे हल्के आंच पे बिल्कुल हल्का सा फ्राई करेंगे, ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे पनीर को, बस हल्का सा कच्चापन चला जाए, हल्का सा थोड़ा सा कलर आ जाए, उतना ही हम फ्राई करेंगे। पनीर हल्का सा फ्राई हो चुका है, अब इसे हम एक प्लेट में निकाल देते हैं। फिर कढ़ाई में हम डालेंगे दो से तीन चम्मच घी। जब घी हल्का सा गर्म हो जाए तब इसमें ढेर सारा कटा हुआ लहसुन डालेंगे। लहसुन को हल्का सा भूनेंगे पंद्रह से बीस सेकेंड के लिए, ज़्यादा नहीं भूनना है, बस हल्का सा कच्चापन चला जाए। इसी के साथ हम अदरक को भी डाल देंगे, इसे भी हल्का सा भूनेंगे। इसी के साथ हम एक हरा मिर्च कटा हुआ इसमें डाल देंगे। प्याज को भी हल्का सा हम भूनेंगे, ज़्यादा नहीं भूनेंगे। तीस से पैंतीस सेकेंड के लिए हम प्याज को भून लेंगे। हल्का सा नमक डालेंगे अपने हिसाब से, जितना आप खाते होंगे उतना नमक डाल दीजिएगा इसमें और इसे चला लेंगे। प्याज हल्का सा भून जाए तब इसमें हम broccoli का डंठल डाल देंगे। broccoli का डंठल थोड़ा हार्ड होता है तो हम इसको पहले डालेंगे। तो इसे हम एक मिनट के लिए पहले कुक करेंगे, फिर एक मिनट बाद इसे हम चेक करेंगे। एक मिनट हो चुका है, अब इसमें हम डालेंगे broccoli. broccoli डाल के अच्छे से हम चला लेंगे। पंद्रह से बीस सेकेंड के लिए इसे हल्का सा कुक करेंगे हम, पूरा ओवर कुक नहीं करना है, हल्का सा कुक करेंगे। फिर पंद्रह से बीस सेकेंड बाद इसे हम चेक करेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे भुना हुआ पनीर। पनीर के साथ हम डालेंगे बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती डाल देंगे और चटपटा सा बनाने के लिए चिली फ्लेक्स डालेंगे इसमें, ऑर्गेनो डालेंगे। ऑर्गेनो आप ज़रूर डालें इसमें, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और इसे और चटपटा सा स्वादिष्ट बनाने के लिए इसमें काली मिर्च पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा, बहुत हल्का सा छिड़क देंगे। काली मिर्च पाउडर डालने के बाद हम इसे अच्छे से चला लेंगे। इसे पाँच सेकेंड के लिए कुक करेंगे, फिर उसके बाद से चेक करेंगे। ये देखिए broccoli का सलाद बनके बिल्कुल तैयार हो चुका है, बहुत ही टेस्टी बना है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। ये गरम-गरम रेसिपी बनके तैयार है, बहुत ही स्वादिष्ट बना है। आप देख भी सकते हैं मेरे तरीके से एक बार ज़रूर बनाइए, ट्राई करिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा। अगर मेरे चैनल पर नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा।